ये आपका आज का संपादकीय पाठ है। और देखिए संपादकीय पाठ editorial आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं। चाहे आप लोग सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी करें या फिर स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी करें। सिविल सर्विस की तरह आपके राज्यों में पीसीएस का एग्जाम भी होता है ना, एमपी में एमपीपीएससी हो गया, बिहार में बीपीएससी, छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ पीसीएस, राजस्थान में राजस्थान पीसीएस, यूपी में यूपी पीसीएस हो गया। और देखिए लेखक के अपने विचार रहते हैं और किसी खास टॉपिक पर। सांसदों की सीमित स्वतंत्रता, जो हमारे सांसद होते हैं ना, राज्यसभा के हों चाहे लोकसभा के हों, उन्हीं की बात हो रही है। अगर आपको लोकसभा का सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। अगर आपको राज्यसभा का सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए और इनका चुनाव विधायकों के द्वारा होता है। 12 सदस्यों को आपके राष्ट्रपति साहब मनोनीत करते हैं। ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग। इसकी स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 में। 25 जनवरी को आप लोग मतदाता दिवस मनाते हैं। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। और एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। अपने देश में प्रायः ही किसी सांसद या विधायक के किसी वक्तव्य पर उसकी पार्टी के नेता नाराज होकर उसकी सार्वजनिक रूप से खिंचाई करते हैं, उसे केवल पार्टी लाइन के अनुसार बोलने की चेतावनी देते हैं। जबकि जो नेता अपने दल के सांसदों की स्वतंत्र अभिव्यक्ति को फटकारते हैं, वे स्वयं दूसरे दलों को नीचा दिखाने के लिए घटिया, झूठी और उत्तेजक बयानबाजियां करते रहते हैं। यह अनैतिक तो है ही और देश के हित की दृष्टि से आत्मघाती चलन भी है। यदि सर्वोच्च विचार सभा यानी संसद के सदस्य अपने विचार नहीं रख सकते तो इसका असर अन्य सभी वैचारिक शैक्षिक संस्थानों, क्रियाकलापों पर पड़ता है। और आखिर जो अधिकार सांसद को नहीं है वह किसी अन्य को क्यों, अन्य को भी क्यों हो। और राजनीतिक दलों के सुप्रीमो जो तर्क अपने सांसदों का दिमाग बंद करने के लिए उचित समझ समझ देते हैं, वह लेखक, पत्रकार, शिक्षक आदि पर लगाम लगाने में भी उपयुक्त है। सो जिस समस्या पर संसद ही विचार ना करे उस पर किसी शोध आकलन की भी क्या जरूरत है। सत्ताधारी दल अनुदान और नियुक्तियों के माध्यम से अकादमिक संस्थाओं पर नियंत्रण रखते हैं और इसलिए कश्मीरी हिंदुओं के संहार, विस्थापन और सांप्रदायिक विद्वेष के प्रचार, संगठित मतांतरण, जिहादी आतंकवाद, तरह तरह के आरक्षण आदि अनेक विषयों को कोई अध्ययन अध्यापन नहीं होता है और एक तरह से संबंधित समस्याओं की पूरी अनदेखी और इस चलन का परिणाम अच्छा नहीं होगा। संविधान का कोई अनुच्छेद अथवा संसद का कोई नियम संसद सदस्यों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से वंचित नहीं करता है। अनु संविधान के अनुच्छेद 19 में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार सभी नागरिकों के लिए बोलने का।
उसमें आप देखिए और भी आपके अधिकार हैं, संगठन बनाने का, शांतिपूर्ण बैठक करने का, घूमने का। राजनीतिक, आप देखेंगे कि राजनीतिक दलों के सुप्रीमो अपने सांसदों को इससे वंचित करके मूल मानवीय अधिकार पर चोट करते हैं। यदि सांसद की कोई बात गलत है तो उसकी गलती प्रमाणिक दिखा देना अधिक सटीक उत्तर है और इससे ही सबको लाभ होगा, जबकि सेंसरशिप से अंततः सबकी सबकी हानि होती, होनी है। सांसदों को ही अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से खुलेआम वंचित करना देश को दुनिया के सामने हीन भी बनाता है, क्योंकि यह अपने ही संविधान और संसद की हेटी करना है। यह नागरिकों के मूल अधिकारों पर एक संविधानोत्तर संस्था राजनीतिक दल का अतिक्रमण है और इससे संसद का कर्तव्य बाधित होता है। आखिर आप देखते हैं कि सांसद जो सोच समझ देख रहे हैं उसे बोल ही नहीं सकते, तो फिर उनकी आवश्यकता क्या है? तब संसद का ही, संसद का भी क्या प्रयोजन है? यह आप देखिए हानिकारक चलन निश्चित रूप से खत्म करना चाहिए। किसी प्रतिष्ठित लोकतंत्र में ऐसा नहीं है। ब्रिटेन या फिर अमेरिका में आप देखिए नियमित देखा जाता है कि गंभीर, गंभीरतम राष्ट्रीय या फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर भी हर एक सांसद स्वतंत्रतापूर्वक अपने विवेक से अपने विचार रखते हैं और उसमें उनकी पार्टी का कोई दखल नहीं है। कारण संसद सदस्यों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर राजनीतिक दल वहां कोई बंधन नहीं लगा सकते हैं। सांसद पहले देश और जनता के प्रति जिम्मेदार होते हैं। वहां उनके सोच विचार या संसद में राष्ट्रीय नीति बनाने में पार्टी लाइन जैसी कोई बाधा नहीं रहती है। लेकिन हमारे यहाँ आप देखिए किसके लिए जिम्मेदार होते हैं, वो अपनी पार्टी के लिए। पार्टी कहे कि कुएं में कूद जाए तो वो सांसद गिर पड़ेंगे। और आप देखिए वहाँ आप देखते हैं वहाँ उनके सोच विचार या संसद में राष्ट्रीय नीति बनाने में पार्टी लाइन जैसी कोई बाधा नहीं रहती है और इससे पार्टी नेता भी सतर्क और गतिशील रहते हैं। अमेरिका में एक ही दल में रहते हुए सेनेटर हर विषय पर न केवल अपनी राय स्वतंत्रतापूर्वक रखते हैं बल्कि एक दूसरे को चुनौती देते हैं, अपने लिए जनमत पाने की खुली लड़ाई भी लड़ते हैं। सांसदों को ऐसी स्वतंत्रता से ब्रिटेन अमेरिका का लोकतंत्र अधिक मजबूत बना है। विभिन्न विचारों की खुली प्रस्तुति से ही किसी मसले की सभी बातें सामने आती हैं, तभी बेहतर समाधान पाना भी संभव है। और देखिए सभी सांसदों के विचार लेना, उनकी क्या राय है उस मुद्दे पर, ये मायने रखती है। अब किसी के कुछ और विचार होंगे, वहां से भी तो सीख मिल सकती है। यह ध्यान रहे कि कम्युनिस्ट देशों में दलीय निर्देश पर सारे सांसदों द्वारा बंधी बधाई बातें बधाई बातें की ही कहने की रीति से उसकी वैचारिक, नैतिक और राजनीतिक क्षति हुई है। किसी भी समस्या पर खुली चर्चा के बजाय संसद तोता रटंत दिखावटी विमर्श का स्थान बना रहा। फलता अच्छे अच्छे जानकर सांसद चुपचाप मिथ्या दावों और नीतियों को स्वीकार करने के लिए बाध्य हुए। पूरी जनता भी सदा अंधेरे में रही। सोवियत संघ, सोवियत रूस और पूर्वी यूरोप के सभी कम्युनिस्ट देशों में अठारह सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के माफ उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के दौर में इसी के आश्चर्यजनक नज़ारे दुनिया ने देखे थे और इसकी तुलना में यूरोप और अमेरिका में संसद खुले विचार विमर्श का स्थान है। हर प्रकार के विचार, सुझाव और विरोध को आवाज स्वतंत्रता स्वतंत्रता रहने से ही बेशोध आकलन और स्वस्थ नीति तथा गतिशील व्यवस्था बनाए रखने में सफल रहे हैं। और हर तरफ के मौलिक चिंतन, लेखन और दार्शनिक वैज्ञानिक आविष्कारों में भी वह अग्रणी रहे। तमाम गड़बड़ियों गड़बड़ियों के बावजूद यूरोपीय लोकतंत्र में रचनात्मक और आत्मविश्वास का बड़ा साधन वह स्वतंत्रता ही है जो किसी को अपनी बात या आलोचना से नहीं रोकती है। उस देश का क्या होगा जहां सर्वोच्च विचार सभा यानी कि संसद के सदस्यों को ही अपने विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता ना हो। यह एक डरावनी स्थिति है। हमारे संविधान एक संरक्षकों को इस पर ध्यान देना चाहिए। स्वतंत्र भारत के संविधान में यूरोपीय यूरोपीय अमेरिकी लोकतंत्र वाली भावना और प्राविधान रखे गए थे, पर आप देखें व्यवहार में धीरे धीरे कम्युनिस्ट देशों वाला चलन ही बढ़ता गया। इसके दुष्परिणाम भी उसी तरह के हुए। अल्पसंख्यकवाद का बढ़ावा, एकाधिकार, कश्मीर से हिंदुओं का सफाया, कई अन्य इलाकों में वहाँ दिश, वही दिशा शैक्षिक क्षेत्र में बढ़ती राजनीति, क्षरण निर्मित प्रतिभा पलायन आदि गंभीरतम मुद्दों पर हमारी हमारी संसद का इतिहास एक लज्जाजनक चुप्पी दिखाता है, क्योंकि सांसदों पर राजनीतिक दलों की असंवैधानिक अनैतिक लगाम है। यह दयनीय स्थिति केवल इसलिए छिपी रही क्योंकि सभी दलों के नेता इस संकीर्ण स्वार्थ में समान रूप से डूबे हैं। और इसलिए आप देखिए अभी बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे जुल्म पर हमारे किसी किसी सांसद ने संसद में चर्चा का प्रस्ताव नहीं दिया। चूंकि वैचारिक सेंसरशिप हर प्रकार की तानाशाही, सामाजिक रोक, बुराइयों बढ़ाती है, अतः सांसदों को विचार विमर्श के क्षेत्र में पार्टी कैद से मुक्त करना चाहिए। ऐसा न करना दूरगामी पतन सुनिश्चित करने के समान होगा। यह कम्युनिस्ट देशों के अनुभव से समझा जाना चाहिए। लेखक राजनीतिक शास्त्र के प्रोफेसर, वरिष्ठ स्तंभकार हैं शंकर शरण, इनके द्वारा ये लिखा गया। आप लोग अक्सर देखते होंगे कि जब कोई बिल आता है, जब कोई विधेयक आता है कानून बनाने के लिए, तो आपने देखा होगा सत्ता पक्ष के सभी सांसद उसकी अच्छा ही अच्छा ही बात करते हैं, उसमें कुछ कमियां नहीं बताते हैं, और जो विपक्ष रहता है वो कमियां बताता है, वो अच्छा ही नहीं बताता है। यानी कि आप देखिए इस तरह से वो पार्टी की लाइन में बंधे रहते हैं। और बांग्लादेश की बात करें तो आप देखते हैं कि ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखिए बांग्लादेश है, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, पांच राज्यों की सीमा लगती है। यहाँ शांति फैली हुई थी और शेख हसीना को इस्तीफा देना पड़ा प्रधानमंत्री पद से, वो भारत में आ चुकी हैं, शरण ले चुकी हैं। सबको मिली सामाजिक सुरक्षा की छतरी। बीते दिनों केंद्र सरकार ने यूनिफाइड पेंशन स्कीम यूपीएस को मंजूरी दी है। इससे सरकारी क्षेत्र के कर्मचारियों को निश्चित रूप से फायदा होगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के संगठित एवं असंगठित क्षेत्र के अन्य करोड़ श्रमिकों तथा कर्मचारियों के सामने वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा चिंता का विषय बना हुआ है। उन्हें भी पर्याप्त पेंशन की छतरी उपलब्ध होना चाहिए। भारत में वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के मद्देनजर पेंशन एक महत्वपूर्ण साधन है। एक अच्छी पेंशन प्रणाली कर्मचारियों को अपनी नौकरी के प्रति प्रतिबद्धता और अधिक काम करने की प्रेरणा प्रदान करती है। और जब कर्मचारी सेवानिवृत्त होते हैं तब पेंशन उनका बड़ा आर्थिक और सामाजिक गहरा, या आप देखते हैं कि गहरा गहरा इसमें आप देखेंगे सहारा बन जाता है। अतः सरकार द्वारा यूपीएस की मंजूरी के बाद देश भर में प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारी भी उपयुक्त पेंशन की मांग कर रहे हैं। एक और आपको बात बता दूं यहाँ, देखिए आप लोगों को मालूम होना चाहिए सरकारी नौकरी का क्रेज भी इसीलिए है क्योंकि एक स्थायी नौकरी रहती है, भरोसा रहता है और आप देखिए पेंशन की व्यवस्था रहती है। और यह भी प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों के लिए भी पेंशन की कुछ व्यवस्थाएं हैं, लेकिन वे वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा के मद्देनजर अपर्याप्त हैं। असंगठित क्षेत्र, संगठित क्षेत्र में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन सबसे बड़ा सामाजिक सुरक्षा संगठन है। वस्तुतः भविष्य निधि के लिए एक कर्मचारी का जो अंशदान करता है उसका एक हिस्सा पेंशन फंड के लिए कर्मचारी पेंशन योजना में जाता है। पेंशन के लिए कर्मचारी को कम से कम 10 साल तक नौकरी पूरी करनी होती है और पीएफ अकाउंट में अंशदान करना होता है। मौजूदा नियमों के अनुसार पेंशन योग्य वेतन की अधिकतम सीमा पंद्रह हजार रुपये है। इसके तहत ईपीएफ सदस्य को न्यूनतम एक हजार रुपये प्रति माह का पेंशन मिल जाती है और इसे पचहत्तर सौ रुपये करने की मांग एक लंबे समय से हो रही है। और एक हजार रुपया कहाँ होता है इसमें आप देखिए खर्च पानी यह अभी पूरी नहीं हुई है। उच्च पेंशन का मौका उपलब्ध कराए जाने के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का भी अभी अनुपालन नहीं हो सका। निजी क्षेत्र के जिन कर्मियों ने उच्च पेंशन का विकल्प चुना उन्हें नहीं पता कि वे कितने पेंशन के हकदार होंगे। दुविधा की यह स्थिति समाप्त होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सर्वोच्च अदालत की बात हो रही है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई। 28 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। अटल पेंशन योजना संगठित क्षेत्र के श्रमिकों पर केंद्रित पेंशन योजना, इसके तहत 60 साल की उम्र में एक हजार रुपये से लेकर पाँच हजार रुपये प्रति माह रुपये का न्यूनतम पेंशन की गारंटी ग्राहकों द्वारा योगदान के आधार पर दी जाती है। देश का कोई भी श्रमिक जिसकी उम्र 18 से 40 साल के बीच हो इसमें शामिल हो सकता है। राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एक स्वैच्छिक सेवानिवृत्त बचत योजना है जो निजी क्षेत्र के कर्मचारियों को एक मजबूत सेवानिवृत्त कोष बनाने में सक्षम बनाती है। इनके अलावा व्यापारियों, दुकानदारों और स्वरोजगार करने वालों सहित असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए सरकार ने प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना और राष्ट्रीय पेंशन योजना नाम से दो प्रमुख पेंशन योजनाएं शुरू की हैं। एक स्वैच्छिक और अंशदायी पेंशन योजनाएं हैं। इनके तहत आप देखिए लाभार्थी साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद न्यूनतम तीन हजार रुपये की मासिक सुनिश्चित पेंशन प्राप्त करने के हकदार हैं। और इस समय गिग वर्ग सहित ज्यादातर नई नौकरियां संगठित क्षेत्र में निर्मित हो रही हैं और अब प्राइवेट सेक्टर में इनमें पेंशन संबंधी आप देखते हैं कि संबंधी सुरक्षा नहीं है। गिग अर्थव्यवस्था का मतलब है अनुबंध आधारित या फिर अस्थायी रोजगार। और आप देखिए बाकी अर्थव्यवस्था गिग अर्थव्यवस्था के तहत गिग वर्कर प्रोजेक्ट दर प्रोजेक्ट आधार पर काम करते हैं और अपनी सेवाएं देते हैं। और गिग अर्थव्यवस्था डिजिटल प्लेटफॉर्म और ऑनलाइन मार्केट प्लेस से संचालित होती है जो गिग वर्कर्स को खास तरह की सेवाओं की तलाश करने वाले कस्टमर्स से जोड़ती है। मैन्युफैक्चरिंग डिलीवरी जैसे काम कम योग्यता वाले कार्यों के बाद अब गिग वर्किंग के वर्किंग के मौके ऐसे कामों में भी बढ़ रहे हैं जहां उच्च स्तर के कौशल और शिक्षा की जरूरत होती है। नीति आयोग के मुताबिक देश में सतहत्तर लाख गिग कर्मी हैं। देश में गिग अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ रही है, लेकिन गिग अर्थव्यवस्था के तहत सामाजिक सुरक्षा की भारी कमी है। और यद्यपि आप देखते हैं कि देश में गिग वर्कर्स के लिए सामाजिक सुरक्षा, ये आप देखिए कि संहिता 2020 से अधिनियमित हो चुकी है, लेकिन अभी तक प्रभावी नहीं है। और नीति आयोग ने India India's booming booming gig and platform economy शीर्षक से जारी रिपोर्ट में गिग वर्कर्स और उनके परिवारों के लिए सामाजिक सुरक्षा के उपाय करने की सिफारिश की है, और जिसमें बीमा और पेंशन जैसी योजनाएं शामिल हैं। स्पष्ट है कि अभी भी देश में बड़ी संख्या में लोगों को सामाजिक सुरक्षा की छतरी उपलब्ध नहीं है। और आप देखेंगे कि ऐसे में उपयुक्त पेंशन की अहमियत बढ़ जाती है। सरकार को प्राइवेट सेक्टर में सेवा देने वाले करोड़ों लोगों के लिए भी उपयुक्त पेंशन और सामाजिक सुरक्षा के बारे में गंभीरता गंभीरतापूर्वक ध्यान देना चाहिए। अच्छा हो कि संगठित क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए भी सरकार ऐसी पेंशन स्कीम लाए जो कम से कम प्रति माह एक दस हजार रुपये तक पेंशन राशि सुनिश्चित कर सके। इसके लिए सर कर्मचारी भविष्य निधि के तहत पेंशन योग्य वेतन की पंद्रह हजार रुपये की सीमा को बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपये किया जाना उपयुक्त होगा। वहीं अटल पेंशन योजना को भी आकर्षक बनाया जाना लाभप्रद होगा। अटल पेंशन योजना में पाँच हजार रुपये प्रति माह तक की गारंटी के पेंशन की राशि को दो गुना करके एक हजार रुपये प्रति माह किया जाना उपयुक्त होगा। इसके साथ ही असंगठित क्षेत्र और कर्मचारियों के लिए भी उपयुक्त पेंशन योजना लाई जानी चाहिए। लेखक Acropolis Institute of Management Studies and Research Indore के निदेशक हैं। इनका नाम है डॉक्टर जयंती लाल भंडारी। आप देखते हैं कि अगर इस तरह की स्थायी पेंशन की व्यवस्था हो जाए ना, तो प्राइवेट सेक्टर के प्रति भी लोगों का जुनून बढ़ेगा। अभी आप देखिए सरकारी नौकरी के लिए इसीलिए उसके पीछे लोग पड़े रहते हैं। और सरकार जब कहती है कि हम सबको स्थायी नौकरी, सरकारी नौकरी तो नहीं उपलब्ध करवा पाएंगे, तो कम से कम ऐसी व्यवस्था भी होनी चाहिए। ऊर्जा, विश्वास। विश्वास एक संवेदनशील मनोभाव है जो मानव संबंधों की पवित्र भावनाओं पर आधारित होता है, किंतु इसकी उत्पत्ति सहसा नहीं होती है। यह चारित्रिक दृढ़ता को परखने के बाद अंतर्मन में धीरे धीरे उत्पन्न होता है। आंतरिक प्रेम एवं सौहार्द से पल्लवित और पुष्पित होकर अंतस में फिर इन्हीं भावों को जन्म देता है और इससे मानवीय संबंध और अधिक प्रगाढ़ होते हैं। विश्वास पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों की बुनियाद है तथा इनके स्थायित्व के लिए संजीवनी का काम करता है। विश्वास चिन्ह आत्मीयता के संबंध प्राणियों को आत्मीयता के बंधन में बांध लेते हैं, किंतु इनकी डोर इतनी नाजुक होती है कि टूटने में भी देर नहीं लगती है और स्वार्थ इसका प्रमुख कारण है। इसका लेस मात्र भी विश्वास को एक पल के लिए टिकने नहीं देता है। जब तक यह टूटता है तो हृदय पर चोट पड़ती है, फिर प्रगाढ़ से प्रगाढ़ संबंध भी चकनाचूर हो जाते हैं और जिसका प्रतिकूल प्रभाव जीवन जगत पर पड़ता है, क्योंकि इनका अस्तित्व विश्वास पर टिका होता है अतः इनके कल्याण के लिए विश्वास को बनाए रखना प्रत्येक समाज का कर्तव्य है। प्रेम एवं सत्यनिष्ठा की आधार आधार भूमि पर अवस्थित होने के से विश्वास में आंतरिक शक्ति इतनी प्रबल होती है कि इससे बड़े सपने भी साकार किए जा सकते हैं। फिर भी फिर विद्वानों का विश्वास फलदायम का भाव चरितार्थ होने लगता है। वस्तुतः विश्वास शुभ संकेतों का प्रवेश प्रवेश द्वार है। सुख समृद्धि के साथ सामाजिक समरसता इसी से प्रवेश करती है। और समाज में आप देखिए विश्वास जितना प्रबल होगा, प्रगति की धार उतनी ही तेज होगी। तीनों कालों को संभालने वाला विश्वास संकल्प सिद्धि के लिए अकल्प व्यक्त उज्जवल भविष्य की गारंटी। आजकल तमाम प्रगति के बावजूद परस्पर विश्वास में कमी चिंता का विषय है। आत्मनिरीक्षण कर गलतियों को सुधारने से कम हो रहे विश्वास को बढ़ाया जा सकता है। बड़ा दिलचस्प कॉलम लिखा जाता है, इन्हें अपने जीवन में उतारने की कोशिश किया करिएगा। और लोग कहते हैं ना भरोसा कुछ नहीं होता है, भरोसा सब कुछ होता है, समझा करिएगा। और मैं आप लोगों से कहता भी रहता हूँ, कोई आप पर अगर आंख बंद करके भरोसा करता है तो उस भरोसे को बचा के रखना, उस रिश्ते को बचा के रखना आपकी जिम्मेदारी रहती है। उसे ऐसा ना अनुभव करवा दीजिए, फील करवा दीजिए कि वो सच में अंधा है जो आप पर आंख बंद करके भरोसा किया। ये ध्यान दे दिया करिएगा, इतने स्वार्थी मत हो जाया करिएगा। जल संरक्षण का मत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जल संचय जन भागीदारी की शुरुआत करते हुए यह जो कहा कि जल संरक्षण केवल नीतियों का नहीं बल्कि सामाजिक निष्ठा का भी विषय है, उस पर लोगों को गंभीरता से चिंतन मंथन करना चाहिए, क्योंकि अपने देश में तमाम प्रयासों के बावजूद जल संरक्षण की दिशा में वैसा काम नहीं हो पा रहा है जैसा होना चाहिए। बरसात के इस मौसम में जो जल संरक्षण पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि दिया जाना चाहिए क्योंकि इस दौरान वर्षा जल का बड़े पैमाने पर संचयन किया जा सकता है। वैसे तो जल संरक्षण के संदर्भ में कई नियम कानून बने हुए हैं और केंद्र एवं राज्य सरकारों की ओर से लोगों को जल संरक्षण के लिए प्रेरित करने हेतु कई योजनाएं भी चलाई जा रही हैं, लेकिन अभी भी अभी वे सही तरह क्रियान्वित नहीं हो रही हैं। इसका कारण जागरूकता का अभाव है और यह धारणा भी जल संरक्षण मूलतः सरकार और उसकी एजेंसियों पर का काम है। और आप देखते हैं कि यह धारणा सही नहीं है। जल संरक्षण जन भागीदारी की मांग करता है और जल संरक्षण जब जल संरक्षण जन आंदोलन का रूप लेगा तभी बेहतर परिणाम मिल सकेंगे। ऐसे परिणाम मिलेंगे मिलें इसके लिए अपने अपने स्तर पर सभी को प्रयत्न करने चाहिए। जल संरक्षण का अर्थ केवल जल वर्षा जल का संचयन ही नहीं, इसके दायरे में पानी की बर्बादी को रोकना भी आता है और अपशिष्ट जल का शोधन करके उसे फिर से प्रयोग करना भी। और अभी देश में यह काम एक सीमित सीमित स्तर पर ही हो रहा है। इससे सभी परिचित इससे सभी परिचित हैं कि आने वाले समय में जल संकट बढ़ने वाला है। केवल पीने के पानी की उपलब्धता ही कम कम नहीं हो रही है, बल्कि सिंचाई के पानी की कमी भी महसूस की जा रही है। बरसात का मौसम बीत जाने के कुछ समय उपरांत ही देश के अनेक इलाकों में जल संकट सिर उठा लेता है। गर्मियां आते आते हुए गंभीर रूप धारण कर लेता है। जल संकट का सामना तभी किया जा सकता है जब जनधन जन जन इसके प्रति सक्रिय होगा कि जल का हर स्तर पर आप देखिए संरक्षण कैसे किया जाए। और यह सही समय है कि प्रधानमंत्री जल संरक्षण के संदर्भ में रिड्यूज और रीयूज, रिचार्ज और रिसाइकलिंग का जो मंत्र दिया उसे लोग अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं और इसके लिए सरकारों के स्तर पर नए सिरे से प्रयास किए जाएं ताकि पानी की बर्बादी को रोका जा सके, उसे फिर से प्रयोग करने की आदत बढ़े और गिरते भूजल स्तर को ऊपर लाया जा सके। आज ऐसी तकनीक और उपाय आसानी से उपलब्ध हैं और जिनसे जल संरक्षण का काम कहीं अधिक प्रभावी ढंग से किया जा सकता। सरकारी एजेंसियों और लोगों के स्तर अभी तक आप देखते हैं कि अभी यह काम छिटपुट स्तर की ही किया जा रहा है। और जल संरक्षण के मामले में यह भी समझ जाना चाहिए, समझा जाना चाहिए कि इसकी चिंता केवल बरसात में नहीं बल्कि पूरे वर्ष करनी होगी। और आप सोचिए कि अगर हम लोग अभी जितना भी स्वच्छ पानी पी रहे हैं, शुद्ध पानी पी रहे हैं, वो हमारे पूर्वज हमें दे के गए हुए हैं एक तरह से, समझ रहे हैं। तो हमारी भी तो कर्तव्य बनता है कि हमारी आने वाली पीढ़ी को हम पानी उपलब्ध कराएं, छोड़ जाएं कुछ। असुरक्षित पुल, तो कोई पुल यदि जर्जर है उससे लोगों की जिंदगी खतरे में पड़ सकती है, तो समय रहते ही उसे नष्ट किया जाना ही उचित है। इस दृष्टि से उत्तर प्रदेश में लोक निर्माण विभाग ने यदि राज्य के अड़सठ असुरक्षित पुलों को तोड़ने का निर्णय लिया तो इस पर जल्द से जल्द अमल किया जाना चाहिए। बिहार में पुल गिरने की कई घटनाओं को देखते हुए उत्तर प्रदेश में लोक निर्माण विभाग ने पचास साल पुराने पुलों की जांच कराई थी। इसमें अड़सठ पुलों को जर्जर पाया गया। अच्छी बात है कि समय रहते ही विभाग ने न सिर्फ इनका पता लगा लिया बल्कि निर्माण के लिए दो सौ पैंतालीस करोड़ रुपए के प्रस्ताव की मंजूरी भी दे दी। इसलिए शासन को भी चाहिए कि वह लोक निर्माण विभाग के प्रस्ताव को जल्दी अपनी स्वीकृति स्वीकृति दे। सिर्फ पचास साल पूर्व बने ही नहीं, पुराने बने सभी पुलों की समय समय पर जांच की जानी चाहिए। यदि वे तनिक भी असुरक्षित तो उनके स्थान पर नया पुल बनाया जाना चाहिए। प्रदेश में पचास साल पुराने दो सौ इक्कीस कितना सात सौ इक्कीस पुल हैं जो लोगों के आवागमन को सुगम बनाते हैं। प्रदेश में पिछले कुछ सालों में जर्जर पुलों के गिरने की छुटमुट घटनाएं होती रही हैं और इसमें जान माल का कोई बड़ा नुकसान भले ही ना हुआ हो, लेकिन ऐसी घटनाएं सबक के रूप में सामने तो हैं ही। और जिन जिलों में सर्वाधिक असुरक्षित पुल हैं, जैसे कि कानपुर में दस, सहारनपुर में छह, वहां तो जल्दी उन्हें तोड़कर नया बनाया जाए, क्योंकि यातायात व्यवस्था सुचारू बनाए रखना भी जरूरी है। सिर्फ लोक निर्माण विभाग ही नहीं, सेतु निगम और रेलवे को भी अपने पुलों की जांच करानी चाहिए। यदि उनके रखरखाव में कोई खामी है तो उसे तत्काल दूर कराया जाए। विज्ञान की कसौटी पर प्रेम, तो कवि, शायर, लेखक और दार्शनिक सभी ने प्रेम को दिल प्रेम को दिल का मा, मामला माना, परंतु विज्ञान ने यह सिद्ध कर दिया कि प्यार और रिश्तों का अपना रसायन शास्त्र है जिसे हमारा मस्तिष्क संचालित करता है। विज्ञान के अनुसार प्रेम दिल का नहीं बल्कि दिमाग का मामला है। लोग कहते हैं ना, दिल लग गया, दिल का काम धड़कना है भैया, लगना नहीं है। और आप देखिए, लिहाजा प्रेम उसके प्रकार जोड़ियों के समीकरण को समझने में दुनिया भर के विज्ञानी शोधरत हैं। इसी कड़ी में हाल ही में किए गए एक अध्ययन के तहत फिनलैंड स्थित आल्टो आल्टो विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने प्रेम के विभिन्न रूपों के प्रति मस्तिष्क की प्रतिक्रिया को व्यापक A F M R I imaging के जरिए मैप किया, जिसमें दिखाया गया कि कम से कम छह अलग अलग प्रकार के प्रेम हैं जो मस्तिष्क के विभिन्न भागों को सक्रिय करते हैं। इनमें रोमांटिक प्रेम, माता पिता का प्रेम, दोस्तों के प्रति प्रेम, अजनबियों के प्रति प्रेम, पालतू जानवरों के प्रति प्रेम, प्रकृति के प्रति प्रेम शामिल है।
और यह अध्ययन हाल ही में सेरेब्रल कॉर्टेक्स जन्म में विकसित हुआ। प्रख्यात अमेरिकी शोधकर्ताओं और हिराई हिम हाई him her how to found find and keep lasting love पुस्तक की लेखिका हेलन फिशर के अनुसार मोटे तौर पर प्रेम की तीन अवस्थाएं होती हैं, वासना यानी कि चाहत, आकर्षण और लगाव। हर अवस्था में प्रेम को अलग अलग तरह के हार्मोन्स नियंत्रित करते हैं। प्रेम की सच्चाई और गहराई को मापने के लिए विज्ञानी एक विशेष तरीका अपनाते हैं। जिस व्यक्ति के प्रेम की जांच करनी होती है उसे ब्रेन स्कैन मशीन के निकट आने के लिए कहा जाता है। इसके बाद उसे उस व्यक्ति का फोटो दिखाया जाता है जिससे वह प्रेम का दा, दावा करता है। जब वह व्यक्ति पुरुष या महिला अपने प्रेमी अथवा प्रेमिका का देख का को प्रेमिका की फोटो देख रहा होता है तो उसे उसका उसी दौरान उसके मस्तिष्क को स्कैन किया जाता है। यदि वह व्यक्ति फोटो वाले व्यक्ति से सचमुच प्रेम करता है तो उसके मस्तिष्क में चार ऐसे कोने पाए जाते हैं जो फोटो देखते समय रक्त से पूरी तरह भर जाते हैं। उसमें से दो कोने मस्तिष्क के बेहद विकसित भाग सेरेब्रल कॉर्टेक्स में उपस्थित हैं, जबकि बाकी दो कोने मस्तिष्क के कम विकसित वाले बेसल गैंग्लिया में पाए गए हैं। विभिन्न शोधों में यह देखा गया है कि प्रेम की गहराई जितनी अधिक होगी, मस्तिष्क में उपस्थित चारों कोने रक्त से उतना ही ज्यादा भर जाएंगे। बहरहाल विज्ञान प्रेम के कुछ पहलुओं को समझ समझने में मदद कर सकता है, लेकिन प्रेम की पूर्णता और उसकी गहराई को केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही नहीं समझा जा सकता है। वस्तुतः प्रेम एक ऐसी भावना है जो अक्सर व्यक्तिगत अनुभव, भावनाओं व सांस्कृतिक संदर्भों से परिभाषित होती है। देखिए, कहते हैं ना, जनरल नॉलेज की जानकारी भी मिलती है यहाँ से, एक सामान्य जानकारी। ये देखिए टिप्पणियाँ रहती हैं, पढ़ना हुआ करे तो पढ़ सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल देता हूँ, एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना, वहाँ से डाउनलोड कर लिया करिएगा। अब देखिए आज के समय में जो कोचिंग व्यवस्था का हाल है, आप देखिए ऐसा लगता है कि अगर आपको आईआईटी करना है, मेडिकल फील्ड में जाना है, आपको इंजीनियरिंग करना है या कोई किसी एग्जाम की तैयारी करनी है, तो बिना किसी कोचिंग की मदद की संभव नहीं है, ऐसा लगने लगा है। आप देखिए UPSC की तैयारी हो, स्टेट पीसीएस की तैयारी हो, तो प्रतियोगी परीक्षा संस्कृति से पनपती विसंगतियां और इस तरह की मैं कहता हूँ आर्टिकल होने चाहिए, अच्छा लिखे जाते हैं। भारत का शैक्षिक परिदृश्य प्रतिस्पर्धी परीक्षाओं की संस्कृति के कारण अनोखे तरीके से परिभाषित होता है। इंजीनियरिंग प्रबंधन और चिकित्सा संस्थानों में प्रवेश परीक्षाओं से लेकर प्रतिष्ठित सिविल सेवा परीक्षाओं तक इन सभी में उत्कृष्टता प्राप्त करने का दबाव बढ़ते हुए कोचिंग उद्योग को जन्म दे चुका है। अब आप देखिए नीट का हो, चाहे जेई एडवांस हो, जेई का हो, आप खुद सोच के देखिए, ये तो ट्वेल्थ और इलेवेंथ की जो किताबें रहती हैं, जो पढ़ाई रहती है, उसी के आधार पर पेपर बनता है। फिर भी आप देखिए कोचिंग की मदद लेनी पड़ रही, क्योंकि स्कूली शिक्षा से क्या हाल है।
और आप देखते हैं कि यह परिघटना देश की शिक्षा प्रणाली और युवा पीढ़ी की समग्र भलाई पर दूरगामी प्रभाव डाल रही है। और युवा प्रतिभा प्रतिभा को वर्षों तक परीक्षा की तैयारी में शामिल करके कोचिंग उद्योग भारत के जनसांख्यिकीय लाभांश को बढ़ाने की क्षमता को प्रभावित करता है। अकादमिक अनुसंधान द्वारा हमारे कार्यबल में योगदान देने में होने वाली देरी से आर्थिक विकास भी प्रभावित होता है। इन परीक्षाओं में सफलता की दर अपेक्षाकृत बहुत कम होने के कारण छात्रों पर गंभीर मनोवैज्ञानिक दुष्परिणाम देखा गया है। और आप देखिए, असफलता का भय और साथियों से आगे निकलने का दबाव छात्रों में मानसिक स्वास्थ्य संकट का कारण बन रहा है। ऐसे में चिंता, अवसाद और यहाँ तक कि आत्महत्या के विचार भी मन में आना सामान्य रूप से देखा जाने लगा। इसके अलावा असफलता से जुड़े आत्म सम्मान के कम होने का भय भी समाहित हो, होता है, जो व्यक्तिगत विकास को बाधित कर सकता है। संघ लोक सेवा आयोग UPSC की सिविल सेवा परीक्षा इस जुनून का सबसे बड़ा प्रतीक है और प्रतिष्ठित सिविल सेवा करियर का आकर्षण प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देता है। हालांकि इसकी वास्तविक तस्वीर बहुत अलग है। वस्तुतः UPSC की सिविल सर्विसेज परीक्षा की तैयारी पूरे देश में जितने छात्र करते हैं उनमें से केवल जीरो दशमलव एक प्रतिशत छात्र इसमें सफल हो पाते हैं। मैंने कहा ना, आप समझ रहे हैं, जीरो दशमलव एक परसेंट, यानी कि इसमें सफल होने के चांस बहुत कम है, लेकिन सफलता मिल जाती है तो आप देखिए सब कुछ बदल जाता है। और जीरो पॉइंट एक प्रतिशत में शामिल होने के लिए आपको कड़ी मेहनत करने की जरूरत है, सही दिशा में मेहनत करने की जरूरत है। ये बात जान लीजिए, गधों की तरह तो हर कोई मेहनत कर रहा है, लेकिन स्मार्ट तैयारी करिए, एक सही दिशा लेकर तैयारी करिए। यानी कि इस परीक्षा की सफलता दर एक हजार में केवल एक छात्र की है, ही है, और लिहाजा यह एक उच्च दाव का जुआ बन गया है। अपनी सफलता दर को बढ़ाने के लिए उम्मीदवार अक्सर कोचिंग संस्थान में प्रवेश लेते हैं और जिसे अर्थशास्त्र की भाषा में कहा जा सकता है कि वे अपने महत्वपूर्ण वित्तीय संसाधनों का निवेश करते हैं। कोचिंग संस्थान भारी शुल्क वसूलते हैं जो मध्यम वर्गीय परिवारों की पहुंच से बहुत बहुत बाहर होते हैं। इस कारण शैक्षणिक ऋणों में वृद्धि हुई है और जिससे छात्रों उनके परिवारों पर भारी वित्तीय दबाव पड़ता है। सफलता की अनिश्चितता से ये बोझ और भी बढ़ जाता है क्योंकि सभी छात्रों को वांछित पद नहीं मिल पाता और जिससे वे बड़े कर्ज में फंस जाते हैं। और आप देखिए, ट्यूशन फीस के अलावा कोचिंग से जुड़े अन्य खर्चे भी होते हैं, जैसे आवास, भोजन, अध्ययन सामग्री, कन्वेंस आदि। आर्थिक रूप से पिछड़े पृष्ठभूमि के छात्रों के लिए ये खर्चे भारी हो सकते हैं। ऐसे में वित्तीय दबाव परिवारों को कठिन विकल्प बनाने के लिए मजबूर कर सकता है और जिससे अक्सर स्वास्थ्य सेवा और पोषण जैसी आवश्यकताओं से समझौता करना पड़ता है। आर्थिक दुष्प्रभाव तो आईआईटी, जेई और नीट और आप देखिए UPSC की सिविल सर्विसेज जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं को पास करने पर अत्यधिक जोर देने के दूरगामी पड़ाव होते हैं। वस्तुतः बौद्धिक रूप से सक्षम युवाओं का एक महत्वपूर्ण हिस्सा इन परीक्षाओं की तैयारी में अपने करियर का लंबा समय गुजार देता है और जिससे उन्हें अन्य संभावित करियर विकल्पों और अध्ययन के क्षेत्रों की ओर रुख करने के प्रति रुचि कम हो जाती है। इससे अर्थव्यवस्था में प्रतिभा को बेमेल, प्रतिभा का बेमेल हो जाता है। साथ ही अनेक महत्वपूर्ण क्षेत्रों में कुशल पेशेवरों की कमी होने की आशंका पनप सकती है और इससे एक देश के रूप में हमारी समग्र कार्यकुशलता भी दुष्प्रभावित होती है, क्योंकि कई उम्मीदवार अपनी शैक्षणिक प्रतिभा के बावजूद उस क्षेत्र का चयन नहीं करते हैं और जिनमें उनकी स्वाभाविक रुचि स्वाभाविक रुचि होता है। लंबे समय के दौरान इसका आर्थिक दुष्प्रभाव भी देखने में आता है। अब आप देखिए, जो सिविल सर्विस की तैयारी करता है, आप लोग उससे बात करते होंगे तो वो पहली रैंक की बात करता है, सेकंड थर्ड रैंक की बात नहीं करता है। आप सोचिए कि वो आईएएस बनने की ख्वाब देख रहा है और अगर आप देखते हैं कि उसकी सही दिशा नहीं मिलती है, फंस जाता है किसी भी तरह से, गलत दिशा में चला जाता है, तो आपको लगता है वो कांस्टेबल, पटवारी या इस तरह की नौकरी के लिए वो अपने आप को सूटेबल कर पाएगा? नहीं कर पाता है। बाद में आप देखिए बहुत सारी समस्याओं का उसे सामना भी करना पड़ता है। माता पिता माता पिता और आप देखते हैं कि इसमें आप देखेंगे सामाजिक असमानता, तो इन परीक्षाओं में निहित कड़ी प्रतिस्पर्धा सामाजिक असमानता बढ़ाती है। संपन्न पृष्ठभूमि के छात्रों को अक्सर बेहतर शैक्षणिक संसाधनों, कोचिंग संस्थानों, समर्थन प्रणालियों तक पहुंच होती है, जिससे लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में सम, समान अवसर प्राप्त नहीं होता है और इससे विशेष अधिकार प्राप्त छात्रों के बीच अधिकार और श्रेष्ठता की भावना को बढ़ावा मिलने की आशंका रहती है, जबकि वंचित पृष्ठभूमि के लोग निराशा और आत्मविश्वास कमजोर होने का एहसास कर सकते हैं। उत्कृष्टता प्राप्त करने का तीव्र दबाव भी गलत प्रतिस्पर्धा का कारण बन सकता है और जिससे सामाजिक विभाजन और सहयोग की भावना कमजोर हो सकती है। और जो लोग क्रीमी लेयर की बात करते हैं ना, एस सी एस टी में लागू करने की, ओबीसी में तो लागू है, जिनकी अच्छी स्थिति, जिन्हें आरक्षण का फायदा मिल चुका है, स्थिति सुधर चुकी है, उन्हें आरक्षण से बाहर का रास्ता दिखा देना, क्रीमी लेयर कहने का मतलब यही होता है। अब आप सोचिए, कोई कहते हैं वो वो लोग एक तर्क देते हैं कि जैसे कोई अधिकारी है, आईएएस अधिकारी है, बड़ा नेता है, एस टी एस सी का है, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का है, तो आप देखिए उसके बच्चों को तो वीआईपी शिक्षा मिल रही होगी, महंगे स्कूलों में पढ़ रहे होंगे। और उसी जाति में आप देखते होंगे एक ऐसा भी होगा जिसकी आर्थिक स्थिति बहुत बुरी है, वो सरकारी स्कूल में पढ़ रहा होगा। आप देखिए दोनों कॉम्पिटिशन करेंगे, दोनों अगर कोई परीक्षा देंगे तो जो सब कुछ मिल रहा है, अच्छे वीआईपी स्कूलों में पढ़ रहा है, उसके सफल होने के चांस बढ़ जाएंगे, नॉर्मल सी बात है। और वो पिछड़ जाएगा जिसकी आर्थिक स्थिति बहुत बुरी होगी, जिसे सरकारी स्कूल में पढ़ाई की होगी। सरकारी स्कूलों का हाल आप जानते ही हैं। साथ ही इन परीक्षाओं की तैयारी में निवेश किए गए वर्ष हमारे समग्र कार्यबल में प्रवेश में देरी देरी करते हैं, जिससे महत्वपूर्ण आर्थिक नुकसान भी होता है। वहीं संभावित कमाई और अर्थव्यवस्था में योगदान कम होने की आशंका बढ़ जाती है, क्योंकि युवा व्यक्ति अपने सर्वाधिक ऊर्जावान समय के उस शैक्षणिक अनुसंधान में झोंक देते हैं, बजाय कोई पेशेवर अनुभव प्राप्त करने के। एक बड़ी चिंताजनक बात यह है कि प्रतिभा का अपर्याप्त उपयोग होता है। कई अत्यधिक सक्षम व्यक्ति एक प्रतिष्ठित सरकारी नौकरी या प्रतिष्ठित शैक्षिक डिग्री प्राप्त करने के दबाव में के कारण अपनी करियर आकांक्षाओं के साथ समझौता कर सकते हैं और जिससे उनकी क्षमताओं और समाज निर्माण में उनकी भूमिकाओं के बीच एक असंगति हो जाती है। माता पिता का दबाव और अपेक्षाएं। माता पिता की आकांक्षाओं का दबाव किसी छात्र की शैक्षिक यात्रा को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अक्सर एक स्थिर भविष्य को सुरक्षित करने के लिए समाज के दबाव से प्रेरित माता पिता अपने बच्चों के लिए प्रतिष्ठित करियर को प्राथमिकता देते हैं। कई बार वे अपने बच्चों की व्यक्तिगत रुचियों और उसकी स्वाभाविक क्षमता को भी नजरअंदाज कर देते हैं। यह मानसिकता अभिभावक को अपने बच्चे को कोचिंग की ओर लेकर जाती है और विडंबना यह है कि इस मामले में अक्सर अभिभावक अपनी आर्थिक स्थिति से कहीं अधिक आगे जाकर निर्णय ले, लेते हैं और जिससे उन्हें अपने सामान्य खर्चों में भी कसौटी कटौती करनी पड़ती है। ऐसे में कई बार छात्र मानसिक रूप से चिंता में भी रहता है। लिहाजा आप देखिए माता पिता की आकांक्षाओं को बच्चे की व्यक्तिगत क्षमता और जुनून के साथ संतुलित करना आवश्यक है। आगे की राय तो अभी तक के तथ्य इस ओर इशारा करते हैं कि इस प्रकार की परीक्षाओं पर अत्यधिक निर्भरता को समाप्त करने का समय आ गया। हमें एक व्यापक मूल्यांकन प्रणाली की ओर बढ़ना चाहिए जो छात्रों की क्षमता का मूल्यांकन स्वाभाविक तरीके से करने में सक्षम हो सकते सके। हमें विश्व के उन देशों से सीख लेनी चाहिए जिन्होंने इस दिशा में बदलाव किया है। केवल प्रतियोगी परीक्षाओं पर ध्यान केंद्रित करने से हटकर एक बहुआ बहुआयामी दृष्टिकोण को अपनाना और जो कौशल विकास, व्यवसायिक प्रशिक्षण और उद्यमशीलता के अवसरों पर जोर देता है, वह कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। यह परिवर्तन न केवल छात्रों पर भारी दबाव को कम करेगा, बल्कि राष्ट्र की समग्र प्रगति में भी योगदान देगा। प्रतिस्पर्धी परीक्षा संस्कृति से उत्पन्न दबाव को कम करने के लिए भारत सरकार को सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए। व्यवसायिक प्रशिक्षण, कौशल विकास और कार्यक्रमों, उद्यमशीलता को प्रोत्साहन के माध्यम से करियर विकल्पों का विविधीकरण इस दिशा में बेहतर व्यवसाय व्यवहारिक विकल्प प्रदान कर सकता है। और विश्व में सर्वोत्तम प्रथाओं से सीखने का समय। तो भारत की प्रतियोगी परीक्षाओं पर अत्यधिक निर्भरता का पुनर्मूल्यांकन आवश्यक है। वैश्विक स्तर पर यह देखने में आया कि इस मामले में इस मामले में राष्ट्र व्यापक मूल्यांकन को प्राथमिकता देते हैं, जिसमें कार्य अनुभव, अतिरिक्त गतिविधियां, नेतृत्व कौशल शामिल होते हैं। कौशल आधारित दृष्टिकोण जैसे व्यवसायिक प्रशिक्षण और अप्रेंटिसशिप को प्रमुखता से इसमें शामिल किया जाता है। सतत मूल्यांकन और साक्षरता एवं समूह चर्चा जैसी विधियां उम्मीदवारों उम्मीदवार की क्षमता का अधिक व्यापक दृष्टिकोण प्रदान करती हैं। कई अन्य देशों में इसके वैकल्पिक मॉडल भी हैं। जर्मनी और स्विट्जरलैंड जैसे देश व्यवसायिक प्रशिक्षण पर जोर देते हैं, जबकि फिनलैंड और नीदरलैंड समग्र शिक्षा पर ध्यान केंद्रित करते हैं। यह प्रणाली पारंपरिक शैक्षणिक मार्गों के अलावा सफलता के लिए कई रास्ते प्रदान करती है। हमारी सरकार ने भी व्यवसायिक प्रशिक्षण और तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए नीतियां भी बनाई हैं, जो वैकल्पिक करियर के लिहाज से लोकप्रिय हो रही हैं, परंतु अभी इस दिशा में हमें लंबा रास्ता तय करना होगा।
और इस संदर्भ में यदि हम चीन को देखते हैं तो उसने वर्ष 2021 में शैक्षिक विषयों के लिए निजी ट्यूशन पर व्यापक प्रतिबंध लगा दिया। यह कठोर उपाय छात्रों और परिवारों पर अत्यधिक ट्यूशन के कारण उत्पन्न तीव्र दबाव को कम करने और शैक्षणिक असमानता को कम करने के लिए उठाया गया था। और आप देखिए, वैसे इस नीति की दीर्घकालिक प्रभाव का भी मूल्यांकन किया जा सकता है। हालांकि इसमें कई अच्छी बातें सामने आई, जबकि कई चुनौतियां बनी हुई हैं। एक कदम अधिक संतुलित और कम तनावपूर्ण शैक्षिक वातावरण बनाने के लिए एक संगठित प्रयास को दर्शाते हैं। ये दृष्टिकोण उच्च दाव उच्च दाव परीक्षाओं पर अत्यधिक निर्भरता को कम करते हैं। इसके अलावा इन देशों में सरकारें सक्रिय रूप से नौकरी के अवसरों के सृजन, नवाचार और उद्यमशीलता को बढ़ावा देती हैं और जिससे सीमित पदों के लिए अधिक अभ्यर्थियों के तीव्र प्रतिस्पर्धा को कम करने में मदद मिल रही है। हमारे देश में भी व्यवस्था कुछ इस तरह से होनी चाहिए कि उच्च शिक्षा के में नामांकन या शीर्ष सरकारी पदों पर नियुक्ति की अपेक्षा युवा नवाचार उद्यमशीलता की ओर आगे बढ़ने का को प्राथमिकता दे। और एक बात आप लोगों को बता दूं, देखिए मैं कहता हूं कि इस तरह की व्यवस्था तो होनी चाहिए कि शिक्षा तक हर किसी की पहुंच हो आसानी से, और इस तरह की शिक्षा गुणवत्तापूर्वक होना चाहिए कि कोचिंग की उसे ज़रूरत कम ही पड़े। समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि आप देखते हैं कि जो प्राइवेट स्कूल में, में पढ़ते हैं कहाँ उनके बच्चों को ज़रूरत पड़ती है। वहीं आप देखते हैं कि हम लोग टेंथ ट्वेल्थ में पढ़ते थे सरकारी स्कूलों से, तो आपने देखा होगा क्या हाल रहता था, अलग से कोचिंग लगाने की ज़रूरत पड़ती थी क्योंकि शिक्षा का इतना गिरा हुआ स्तर ही था। पास ना हो सरकारी स्कूल में, अगर वो ऐसे ही पढ़ते रहे सरकारी स्कूल के भरोसे, तो सुधार करने की बहुत कुछ ज़रूरत है। और देखिए, जो राजनीति से जुड़े हुए आर्टिकल रहते हैं उन पर बात नहीं करता हूँ, फिर भी आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं आप लोग। ए फॉरेन कंटेंट के प्रति संवेदनशीलता, इसे भी देख लीजिए आप लोग। तो बीते माह माह कोलकाता में एक युवा महिला डॉक्टर के साथ हुई दरिंदगी और निर्गम हत्या ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। इस जघन्य अपराध के खिलाफ लोगों का विरोध प्रदर्शन जारी है। जहां हर कोई पीड़िता के दर्द से आहत है, वहीं कुछ विकृत मानसिकता वाले लोग इस भयावह घटना का फायदा उठाकर तथाकथित रेप वीडियो के नाम पर सामग्री बेचने में जुटे गए हैं। इंटरनेट पर अचानक ऐसे वीडियो की मांग बढ़ गई है। कई इंटरनेट मीडिया प्लेटफॉर्म्स और मैसेजिंग ऐप्स पर इन वीडियो को बेचने की कोशिश शुरू हो गई है। इंटरनेट के इस भयावह चेहरे ने समाज की संवेदनशीलता पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए। 9 अगस्त को हुई इस घटना के बाद से गूगल पर लोगों ने रेप से जुड़े वीडियो सर्च करने शुरू कर दिए। गूगल ट्रेंड्स पर रेप वीडियो जैसे कीवर्ड की खोजों में वृद्धि हुई। पब्लिका की एक रिपोर्ट के अनुसार पॉर्न साइट पर जो तो लोगों ने पीड़िता के नाम तक के से वीडियो खोजने की कोशिश की। यह इस तरह का पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी जब कोई इस तरह का मामला सुर्खियों में आया और उस घटना से जुड़े तथाकथित वीडियो के नाम से गूगल पर सर्च की संख्या बढ़ गई, चाहे वह प्रज्वल रेवन्ना के खिलाफ का मामला हो और आप देखिए या फिर मणिपुर में महिलाओं को निर्वस्त्र करने का मामला हो, हर घटना के बाद इन सर्च ट्रेंड्स में वृद्धि हुई है। इंटरनेट पर इस प्रकार की सामग्री की बढ़ती मांग ने नए प्रकार के कारोबार को जन्म दिया है।
अनैतिक व्यापार, टेलीग्राम जैसे मैसेजिंग ऐप्स पर एन्क्रिप्शन की आड़ में तथाकथित इस तरह के वीडियो के लिंक खुलेआम बेचे जा रहे हैं। इन ऐप्स पर आप देखिए रेप, चाइल्ड पोर्नोग्राफी जैसे वीडियो मामूली कीमत पर बेचे जाते हैं। भुगतान के बाद सब्सक्राइबर को टेराबॉक्स और आप देखिए इस तरह की साइट्स जैसी क्लाउड एग्रीगेटर ऐप्स की ओर ले जाता है। यह व्यापार इतनी तेजी से बढ़ता जा रहा है कि कानून प्रवर्तन एजेंसियां भी इसे रोकने में असमर्थ नजर आ रही हैं। इन इनक्रिप्टेड चैनलों को बंद करना भी एक अस्थायी समाधान है, क्योंकि नए चैनल्स कुछ ही मिनट में शुरू हो जाते हैं। इस अनैतिक व्यापार से न केवल कानून को चुनौती दी, बल्कि समाज की नैतिक और संवेदनशीलता को भी कटघरे में खड़ा कर दिया। इस कड़ी में एआई जैसी तकनीक आने से अपराधियों के हौसले बढ़ गए। एआई की मदद से किसी भी व्यक्ति की तस्वीर को फेक न्यूड तस्वीर और डीप फेक वीडियो में बदल बदला जा सकता है। तकनीक रिसर्च संस्था वर्ज की रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को प्रशासन ने हाल में अठारह वेबसाइट ऐप्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जो इस तरह की न्यूड फेक वीडियो बनाने में मदद करते हैं। इसके सब्सक्राइबर की संख्या करोड़ों में है। वहीं आप देखेंगे इस तरह की घटनाओं को अंजाम देने वाले अपराधी व्यापार के लिए पीड़िता को धमकाते हैं, ब्लैकमेल करने के लिए वीडियो बनाते हैं। इस वीडियो के अमानवीय व्यापार से पीड़िता का आघात और बढ़ जाता है और जिसे वे कई बार अपनी जान तक दे देती है। इस तरह के अमानवीय कृत्यों को मैसेजिंग ऐप्स पर ग्रुप्स और चैनलों की मदद से खरीदा बेचा जाता है। साल 2023 में सूचना प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार ने फेसबुक, यूट्यूब, टेलीग्राम जैसी कंपनियों को इस तरह की सामग्री के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कहा था। यूट्यूब ने अपनी कम्युनिटी गाइडेंस के तहत अक्टूबर से दिसंबर के बीच 25 लाख वीडियो को हटाया है। यौन शिक्षा की कमी तो वस्तुतः पोर्नोग्राफी और इस तरह की यौन हिंसा की वीडियो देखने की आदत के बीच एक गहरा संबंध पाया गया। मनोचिकित्सक मानते हैं कि इस तरह की सामग्री देखने से व्यक्ति की यौन और हिंसा के प्रति सामान्य दृष्टि विकृत हो गई। भारत में जहां यौन शिक्षा की कमी है, वहां यह समस्या और को और गंभीर कर देती है। ब्रिटिश जर्नल ऑफ क्रिमिनोलॉजी में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार मुख्यधारा की फोन साइट्स पर पहली बार आने वाले हर आठ में से एक उपयोगकर्ता को ऐसे वीडियो दिखाई जाते हैं जिनमें यौन हिंसा या बिना पीड़ित की सहमति के रिकॉर्ड की गई गतिविधियों का उल्लेख होता है। यह आंकड़ा हमें यह सोचने पर मजबूर करता है कि इंटरनेट पर इस तरह की सामग्री कितनी सामान्य होती जा रही, किस हद तक हमारी मानसिकता नैतिकता को दुष्प्रभावित कर रही है। इस समस्या का समाधान हम केवल कानून से नहीं कर सकते हैं, बल्कि जागरूकता के माध्यम से ही इसका समाधान किया जा सकता है और हमें इस तरह की सामग्री को नकारने के साथ ही उसके विरुद्ध खड़ा होना होगा। हमें यह समझना होगा कि इस तरह के किसी लिंक या साइट पर किया गया हर क्लिक किसी की ज़िंदगी को तबाह कर सकता है। इस तरह की अमानवीय व्यापार की रोकथाम के लिए हमें हम सबको आगे आना चाहिए। अभी आपने देखा होगा ना, मध्य प्रदेश की रीवा की घटना है कि वो बहन और भाई सोए हुए थे, तेरह साल का भाई था शायद और बहन नौ साल की थी शायद, और उसने आप देखिए इस तरह की वीडियो देख रहा था, उसका रेप किया, उसे मार दिया गला दबाकर। उसके परिवार ने उस घटना को छिपाने की कोशिश की, बाद में पूरे परिवार को जेल हुई। आपने पढ़ी होगी खबर, हमने बताई हुई थी आपसे। तो मैं कह रहा हूँ रिश्तों में जो गिरावट है, इंसानियत में, मानवता में जो गिरावट है, वो चिंताजनक है और हमें रुक कर सोच लेना चाहिए, जान लेना चाहिए। और हम वीआईपी स्कूलों में पढ़ाने की बात करते हैं बच्चों को, हम इंग्लिश मीडियम की बात करते हैं, विदेश में पढ़ाने की बात करते हैं, एक अच्छा इंसान बनाने की भी पढ़ाई शुरू कर दीजिए।
तो ये आपका dainik jagran जागरण का संपादकीय पाठ है। ये हिंद प्रशांत क्षेत्र में सामरिक दबदबा, देखिए ये हिंद महासागर है, ये प्रशांत आपको महासागर देखने को मिलेगा। इसमें आप देखिए दबदबाए को लेकर काफी हड़बड़ी मची हुई है। चाइना को देखिए दक्षिण चीन सागर में डेरा डाल के बैठ गया है, कह रहा है हमारा क्षेत्र है। तो हालांकि भारत अब भी इस बात को लेकर दृढ़ संकल्प है और मजबूती से महसूस करता है कि परमाणु हथियारों से मुक्त दुनिया में ही उसके राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े हित सबसे अच्छी तरह सुनिश्चित हो सकते हैं। मगर उभरती भू राजनीतिक गतिशीलता कोई कुछ इस तरह की है कि उसमें उसे अपनी रक्षा तैयारियों को पुख्ता करने की जरूरत है। पोखरण दो के बाद भारत की जिम्मेदारियां बढ़ गई थी, इसलिए जब उसने 2003 में अपने परमाणु सिद्धांतों को औपचारिक रूप दिया तो उसने स्पष्ट रूप से कुछ सिद्धांत भी बनाए जिसके आधार पर भविष्य की कार्रवाई हो सकती है। भारत ने अपने परमाणु सिद्धांत को के एक प्रमुख स्तंभ के रूप में प्रस्ताव रखा कि वह परमाणु हथियारों का पहले उपयोग नहीं करेगा। हम लोग अपनी तरफ से पहले उपयोग नहीं करेंगे। इसका मतलब है कि भारत परमाणु हथियार संपन्न देशों के खिलाफ परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करने वाला वह पहला देश नहीं होगा। और इसने इस बात पर भी जोर दिया कि गैर परमाणु हथियार संपन्न देशों के खिलाफ वह परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कभी नहीं करेगा। भारत के परमाणु सिद्धांतों में त्रिकोणीय क्षमता हासिल करने की भी बात कही गई, और जिसका अर्थ है कि वह अपना अपनी परमाणु अभिरक्षा क्षमता बढ़ाने के लिए तीन चरणों जल, थल और वायु आधारित संपत्तियां हासिल करेगा। और आप देखते हैं कि यहाँ यह बात जोर देकर कही जानी चाहिए कि भारत के पहले उपयोग न करने के सिद्धांत को पूरा करने के लिए उसे एक मजबूत और ठोस समूह आधारित आधारित परमाणु अभिरक्षा ढांचे की जरूरत थी। और किसी भी संभावित घटना की स्थिति किसी भी संभावित घटना की स्थिति में थल और जल आधारित दोनों ही संपत्तियां अत्यधिक असुरक्षित रहती हैं। यूं भी विश्वसनीय समुद्र आधारित क्षमता ही दूसरी मारक क्षमता प्रदान कर सकती है। इसी संदर्भ में भारत ने परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बी हासिल करने की दिशा में तेजी से कदम बढ़ाया। हालांकि एडवांस टेक्नोलॉजी वेसल एटीवी की तहत यह परियोजना 1980 के दशक की शुरुआत में बहुत पहले ही शुरू हो गई थी। विश्वसनीय समुद्र आधारित अभिरक्षा क्षमता हासिल करने में भारत के प्रयासों में बढ़ोतरी मुख्य रूप से पोखरण दो के बाद हुई है। और भारत की दूसरी परमाणु ऊर्जा से चलने वाली बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी आईएनएस अरिघात का जला जलावतरण भारत की अपनी अभिरक्षा क्षमता को मजबूत बनाए रखने और रखरखाव के प्रति प्रतिबद्धता और समर्पण का परिणाम है। इसके पहले आईएनएस अरिहंत को 2016 में नौसेना में शामिल किया गया था, जो साढ़े सात सौ किलोमीटर तक मार करने वाली सागरिका की के पंद्रह सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि एस एल वी एम से लैस है। भारत के पड़ोस में भू राजनीति के उभरते आयामों को देखते हुए यह निश्चित रूप से पर्याप्त नहीं था, इसलिए भारत को लंबी दूरी की S S L B M के अलावा परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बी की बेहतर संस्करण हासिल करने की दिशा में आगे कदम बढ़ाना पड़ा। और आप देखिए आयाम और इस्तेमाल किए जाने वाले रिएक्टर के संदर्भ में तुलना करें तो आईएनएस अरिहंत और आईएनएस या आप देखते हैं कि अरिघात दोनों में कई समानताएं हैं, केवल इसके तकनीकी पहलुओं पर कई महत्वपूर्ण सुधार किए गए हैं। और स्वदेशी तरीके से विकसित तकनीक में यह परिष्कार कर भारत ने दुनिया दुनिया के समक्ष साबित कर दिया कि वह दुनिया के किसी भी देश के समर्थन और सहयोग के बिना आयुध उपलब्धियां हासिल कर सकता है। और आप देखेंगे हिंद महासागर में चीन की बढ़ती पैठ और हिंद प्रशांत क्षेत्र में उसके आक्रामक रूप को देखते हुए भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा का समुद्री आयाम हमेशा एक से एक महत्वपूर्ण मसला रहा। चीन लगातार समुद्री क्षेत्र में स्थिति को बदलने का प्रयास कर रहा है। हिंद महासागर का 40 फीसद जल भाग भारत के हिस्से में आता है। भारत के हितों को सुरक्षित और अधिक से अधिक संरक्षित करने की आवश्यकता है। और आप देखेंगे कि निसंदेह भारत द्वारा आईएनएस अरिघात को संचालित करने से उसे अपनी समुद्री सुरक्षा मजबूत बनाने में मदद मिलेगी और हिंद प्रशांत क्षेत्र में अभिरक्षा क्षमताओं को हासिल करने में आसानी होगी। क्षेत्र में स्थिरता लाने को लेकर आईपीआर कई चुनौतियों का सामना कर रहा है। दक्षिण पूर्व और दक्षिण प्रशांत के साथ साथ हिंद महासागर के सारे तटवर्ती देश चीन से अपने हितों की सुरक्षा को लेकर भारत की तरफ नजर गड़ाए हुए है। और भारत अपनी भारत आप देखेंगे भारत को अपनी समुद्री आधारित परिसंपत्तियों पर ध्यान केंद्रित करते हुए त्रिकोणीय क्षमता को मजबूत करने के अलावा अपनी समुद्री क्षमताओं को भी बढ़ाने की आवश्यकता है। आईएनएस अरिघात भारत के परमाणु त्रिकोण में एक दुर्जेय रणनीतिक परिसंपत्ति है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत के हितों की रक्षा के लिए आईएनएस अरिघात जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान दे सकेगा वह यह कि इसमें गश्त लगाने की क्षमता है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में बड़ी भू राजनीतिक गतिशीलता के चलते भारत के लिए एक मजबूत और विश्वसनीय समुद्री आधारित परमाणु अभिरक्षा की जरूरत रेखांकित हुई है। भारत में आए इस बदलाव का विश्लेषण चीन की नौसैनिक क्षमताओं के संदर्भ में भी किया जाना चाहिए। चीन के पास वर्तमान में छह operation operational Jin class type zero चौरानवे बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बियां हैं। वह अपनी परमाणु ऊर्जा चल चालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बियों को उन्नत जे एल तीन एस एल वी एम से भी लैस कर रहा है। ऐसा लगता है कि जे एल तीन की अनुमानित मारक क्षमता दस हजार किलोमीटर से अधिक है और इसमें बहुस्तरीय युद्धक परमाणु हथियार ले जाने की भी क्षमता है। दूसरी ओर आप देखिए भारत के आईएनएस अरिघात में चार लॉन्च ट्यूब हैं और इसमें 750 किलोमीटर की मारक क्षमता वाली बारह के पंद्रह सागरिका एस एल वी एम या फिर 3500 किलोमीटर की मारक क्षमता वाली चार के एम एस एल वी एम ले जाने की क्षमता है। यह तकनीकी परिष्कार पूरी तरह स्वदेशी तरीके से किया गया है। रणनीतिक रूप से भारत चीन के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं करना चाहता है क्योंकि चीन की आकांक्षाएं अलग हैं। भारत को केवल चीन को रोकने और उसे उसे रक्षा करने की जरूरत है। चीन मुख्य रूप से दक्षिण चीन सागर और उसके बाहर अपने प्रभुत्व का दवा पुख्ता करने के लिए अधिक उन्नत परमाणु ऊर्जा चालित पनडुब्बियों का निर्माण कर रहा है।
भारत मुख्य रूप से अपनी अभिरक्षा क्षमताओं को बढ़ाने, अपनी समुद्री हितों की रक्षा के लिए अपनी तीसवीं परमाणु ऊर्जा चल चालित पनडुब्बी आईएनएस अरिदन अरिदमन के विकास पर काम कर रहा है। हालांकि भारत का बेड़ा छोटा लगता है, लेकिन इसकी पनडुब्बियों का तकनीकी परिष्कार, चाहे वह आईएनएस अरिहंत हो या फिर आईएनएस अरिघात, बहुत बेजोड़ है। इन तब्दीलियों के माध्यम से भारत निर्देश निश्चित रूप से हिंद प्रशांत क्षेत्र में एक दुर्जेय खिलाड़ी के रूप में उभरेगा और चीन की आक्रामक मुद्रा के बावजूद इस क्षेत्र को अत्यधिक स्थिर बनाने और सभी देशों के हितों की रक्षा करने में मदद करेगा। निकट भविष्य में हिंद प्रशांत क्षेत्र को स्थिर और समावेशी बनाने में भारत की भूमिका और भी महत्वपूर्ण हो सक जाएगी। लेखक school of international studies JNU में प्रोफेसर हैं, इनके द्वारा यह आर्टिकल लिखा गया है, अरविंद कुमार के द्वारा। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आज के संपादकीय पाठ की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग ज़रूर बताइए। धन्यवाद।